Hello everyone, welcome to my channel Aakanksha tutorials. आप सबका स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज मैंने ये सिंपल सा Makeup Look क्रिएट किया है। ये फाइव मिनट में फाइव प्रोडक्ट से हो जाता है और आप इसे किसी भी पूजा वगैरह में ट्राई कर सकते हैं। अगर किसी की पूजा है या कोई शादी का छोटा मोटा फंक्शन है, हल्दी मेहंदी, तो ये लुक बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो चलिए देख लेते हैं इस लुक को मैंने कैसे क्रिएट किया है। बहुत ही कम प्रोडक्ट्स यूज़ किए हैं, फाउंडेशन भी यूज़ नहीं किया है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगी। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले मॉइस्चराइज़ तो करना ही होगा हमारे फेस को, क्योंकि ऐसे तो फाउंडेशन भी यूज़ नहीं करने वाले हैं हम, तो मॉइस्चराइज़ कर लेते हैं सबसे पहले अपने फेस को। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे यूज़ किया है जॉय की hydra fresh hydra refresh ultra light gel. So ये ज़ीरो ऑयल मॉइस्चराइज़र है, तो बिल्कुल भी ऑयली नहीं होती और मेरी स्किन टाइप ऑयली है और समर सीजन भी है, तो मेकअप अच्छा लगे इसलिए मैंने यहाँ पे ऑयल फ्री मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है। नेक्स्ट प्रोडक्ट मैंने यूज़ किया है लैक्मे की सीसी क्रीम, और ये तो बहुत ही टाइम से मार्केट में है, आप लोग को इसके बारे में पता ही होगा। तो ये फाउंडेशन तो नहीं है, उसे काफ़ी कम कवरेज देती है, बट जिन लोगों के पास ये है वो भी अच्छे से मेकअप कर सकते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ कैसे। पहले अच्छे से प्रोडक्ट आपको ले लेना है, उसका अपने फिंगर टिप से हर जगह फैला लीजिए, स्पेशली आप अंडर आई एरिया पे और जहाँ पे भी पिंपल्स वगैरह के दाग हैं वहाँ थोड़ा सा ज़्यादा अप्लाई करिएगा, बस थोड़ा सा। और हल्के हाथों से ही, ब्रश का यूज़ नहीं करना है आपको, हाथों से ही अच्छे से इस तरह से आपको ब्लेंड कर लेना है, क्योंकि आपने मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर रखा है तो अच्छे से ये ब्लेंड हो जाएगा। बट फिर भी अगर आपको आपके आईज़ के आसपास थोड़ा सा डार्क दिख रहा हो या फिर लिप्स के आसपास या पिंपल्स के मार्क्स नहीं हाइड हो पाए, तो आप एक बार और अप्लाई कर सकते हैं, री एप्लीकेशन कर सकते हैं, हल्का सा ज़्यादा आप लेकर अपने आइज़ के आसपास जहाँ पे भी आप कंसीलर अप्लाई करते हैं वहाँ कर सकते हैं। उससे आपकी जो डार्क शेड है वो बिल्कुल छुप जाएगी और बहुत ही ब्यूटीफुल लुक आ जाएगा। दूसरी बार बस आपको लगाना है, पूरे फेस पे नहीं, जहाँ जहाँ आप चाहते हैं एक्स्ट्रा कवरेज बस वहाँ पर बस इस तरह से अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए। ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी है, बाकी कुछ हो ना हो ब्लेंडिंग करना बहुत ज़रूरी है। तो अच्छे से ब्लेंड कर लेने का ये देखिए लुक बहुत अच्छा आ गया है। और अब मैं यहाँ पे अपने फेस को सेट करूँगी और सेट करने के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है मेबलिन की फिट मी कॉम्पैक्ट, और ये बहुत ही अच्छी कॉम्पैक्ट है और इसे लगा लेने से बिल्कुल भी आपका फेस जो है वो ऑयली नहीं रहता, बाद में बहुत ही अच्छा वर्क करने लगता है। तो आप डेफिनेटली ये कॉम्पैक्ट ले सकते हैं, ये काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में भी आता है और बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट भी है, तो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद भी आएगा। तो अच्छे से अपने फेस को आप इस तरह से जैसे मैं कर रही हूँ आराम से आप सेट कर सकते हैं। फिर मैंने ब्लू हेवन का काजल यहाँ पे लिया है। एक काजल आप कोई सा भी जो आपका फेवरेट हो या आपके पास जो भी हो आप ले सकते हैं। वैसे जो फुल नेम है वो है Blue Heaven Soft Kajal, और इसे मैं पहले अपनी आईज़ को टाइट लाइन करूँगी, फिर काजल की तरह भी थोड़ा सा अप्लाई कर लूँगी, यहाँ पे आप देख सकते हैं। बट इसे मैं अच्छे से आप कह सकते हैं ब्लेंडिंग ब्रश से ब्लेंड करूँगी। पहले हल्के से नीचे में आपको लगा लेना है, तो क्योंकि आप ज़्यादा मेकअप नहीं कर रहे हैं तो आईज़ पे आप थोड़ा फोकस ज़्यादा करेंगे। तो ये देखिए मैंने एक ब्रश ले लिया है यहाँ पर, उसे मैं अपनी जो लोअर लैश लाइन है वहाँ पे काजल को ब्लेंड कर रही हूँ ताकि थोड़ा सा अच्छा आप कह सकते हैं ब्लेंडेबल लुक मिले। तो आपको दिखेगा यहाँ पे ये कितना अच्छा लुक आ जाता है आइज़ का। और नेक्स्ट मैं लाइनर अप्लाई कर रही हूँ। लाइनर के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है लैक्मे की इंस्टा लाइनर, और ये बहुत ही अच्छी आईलाइनर है और ये अंडर वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ में आपको मिल जाती है। Ninety M L nine M L की क्वांटिटीज़ में मिलती है तो ये आराम से चल भी जाती है। तो क्योंकि आप ज़्यादा मेकअप नहीं कर रहे हैं तो आप बस थोड़ा सा विंग ड्रॉ कर सकते हैं जितना आपको करना हो। मैं ज़्यादा यहाँ पे नहीं कर रही हूँ क्योंकि विंग मेरे अकॉर्डिंग अब ज़्यादा फैशन में नहीं है, बट हाँ हल्का सा आप निकाल सकते हैं ताकि लुक जो है वो ज़्यादा अच्छा आ सके। और मेकअप आपने ज़्यादा करना नहीं है तो आइज़ का खूबसूरत लगना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस तरह से ही दोनों ही आइज़ पे आपको लाइनर अप्लाई कर लेना है, थोड़ा सा विंग निकाल कर बिल्कुल हल्का सा। तो लाइनर अप्लाई करने के बाद नेक्स्ट प्रोडक्ट हम यहाँ पे यूज़ करेंगे स्विस ब्यूटी की बेक्ड ब्लशर एंड हाइलाइटर। और इससे पहले हम ब्लश अप्लाई करेंगे, पिंक शेड है इसमें ब्लशर के लिए तो ब्लश अप्लाई कर लेंगे। और इसी में हाइलाइटर शेड भी है ये नीचे वाला, तो इसे हम एज अ हाइलाइटर भी अप्लाई कर लेंगे। कम Products यूज़ करने से फ़ायदा ये होता है कि आपको कैरी वगैरह भी ज़्यादा चीज़ें नहीं करनी पड़ती है और आपको मेकअप भी बहुत जल्दी हो जाता है। तो ये हमने हाइलाइटर अप्लाई कर लिया और उसी हाइलाइटर को हमने आइज़ के कॉर्नर में भी लगा देंगे क्योंकि ये छोटे मोटे पूजा वगैरह में या वेडिंग के किसी फंक्शन में मैंने कहा है तो लुक काफ़ी अच्छा आएगा। लिपस्टिक के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ब्लू हेवन की एलिगेंस मैट लिप कलर। ये पिंकिश टाइप का शेड है और नंबर है इसका टेन। सो इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, ये बहुत ही ब्यूटीफुल लिप शेड है, लिक्विड लिप कलर है और काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस पे आता है। One hundred ten, one hundred fifty rupees के अंडर में ही आ जाएगा। इवन अगर आप कॉम्बो लेते हैं तो आपको I think hundred hundred के अंडर में ही पड़ता है। मैंने कॉम्बो लिया है इसलिए मैं आपको इतना ही बता पाऊँगी। वैसे सिंगल शेड भी आप ले सकते हैं, थोड़ा ज़्यादा का मिलता है, मतलब वन हंड्रेड फिफ्टी के अंडर में तो मिल ही जाएगा। तो ये हमने अप्लाई कर ली है लिपस्टिक। और फिर मुझे याद आया कि मैंने आईब्रोज़ को फिल नहीं किए और प्रोडक्ट तो कम ही यूज़ करने हैं हमें, तो मैंने यहाँ पे ब्लू हेवन का ही काजल ले लिया और उसे भी ही हल्का सा ब्रश पे ले लिया है और बस हल्का सा अपने आईब्रोज़ को फिल करूँगी, ज़्यादा आईब्रोज़ फिल नहीं करूँगी क्योंकि आर्टिफिशियल लगने लगता है और काजल से यूज़ कर रहे हैं तो वो ओवर लगेगा, ब्लैक कलर तो अच्छा नहीं आएगा। तो बिल्कुल हल्का हल्का अप्लाई करिए, लुक आपका कंप्लीट हो जाएगा। फिर मैंने अप्लाई कर ली है बिंदी, ये टोटली आपके ऊपर है, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप बिंदी नहीं भी लगा सकते हैं। लुक आपका कंप्लीट हो चुका है, बट मुझे बिंदी पसंद है तो मैंने ये लगाया है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, बहुत ही अच्छा लुक क्रिएट हुआ है। वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।